मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं प्रेजेंट टाइम में दुनिया के दो सबसे खतरनाक जानवरों के मुकाबले की। हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या होगा अगर अमेज़न के घने जंगलों में पाए जाने वाले विशालकाय anaconda का सामना अफ्रीका के सूखे जंगलों में पाए जाने वाले babbar sher से हो जाए। हालांकि ये दोनों ही जंगल हजारों किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। दोनों ही जंगलों का एटमॉस्फेयर बिल्कुल अलग है, तो इन दोनों का सामना होने के चांसेस बहुत कम है। लेकिन फिर भी हम उन दोनों की बॉडी क्षमता और डिफेंस स्ट्रेटेजी की आपस में तुलना करेंगे और इस video से यह समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर इन दोनों में कौन ज्यादा पावरफुल होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, शेर को जंगल का राजा कहा जाता है। यह दुनिया के जिस भी जगह पर रहता है वह राजा की तरह ही रहता है। अगर शेर जंगल का राजा है तो विशाल anaconda भी अपनी जंगल का राजा के तौर पर जाना जाता है। लेकिन अच्छी बात तो यह है कि विशाल anaconda नमी वाली जंगलों में रहता है, यानी कि पानी के आसपास ही रहना पसंद करता है, जबकि शेर सूखे जंगलों में रहा करता है। शायद आज तक anaconda का मुकाबला कभी शेर से नहीं हो सका है। anaconda को इस वक्त धरती पर मौजूद सबसे बड़े सांप के तौर पर जाना जाता है। बहुत सी हॉलीवुड फिल्मों में anaconda का खूंखार रूप को भी दिखाया जा चुका है। anaconda की लंबाई 15 से 17 फीट तक हो सकती है। अभी तक सबसे लंबे मादा anaconda की लंबाई 17.1 फीट नापी गई है, जबकि नर anaconda की लंबाई इससे काफी कम होती है। वहीं एक एडल्ट अफ्रीकन शेर की लंबाई 7 से 8 फीट तक हो सकती है और उसका वजन तकरीबन 200 किलोग्राम तक होता है, जबकि anaconda का वजन अधिकतम 80 किलोग्राम तक होता है। यानी दोस्तों, वजन के मामले में शेर anaconda पे भारी पड़ेगा। अब अगर बात करें शिकार करने की तो आपको बता दें कि anaconda के पास जहर नहीं होता है। यह अपने शिकार को खुद के भारी भरकम शरीर के बीच जकड़ लेता है। जैसे कि अगर आपको anaconda ने जकड़ लिया है तो यह धीरे धीरे आपके पूरे शरीर को लपेट लेगा और फिर जैसे जैसे आप सांस लेते जाएंगे और छाती से सांस छोड़ते जाएंगे, यह अपनी पकड़ और भी मजबूत करते जाएगा। कुछ ही सेकंडों में आपको इतनी बुरी तरह से जकड़ लेगा कि आपके लिए सांस लेना भी मुश्किल हो जाएगा। जल्द ही आपको खुद की हड्डियों की टूटने की आवाज सुनाई देने लगेगी। फिर जब anaconda को एहसास होगा कि अब आपके शरीर में बिल्कुल भी जान नहीं बची है, तभी आपको पूरा का पूरा निगल जाएगा। जबकि शेर के शिकार करने के तरीके से हम सभी वाकिफ हैं। शेर के पास तकरीबन 2.5 इंच लंबे बेहद नुकीले दांत होते हैं, जिसकी मदद से यह मोटी से मोटी स्किन वाले जानवर की भी चमड़ी उधेड़ कर रख देते हैं। शेर सीधे अपने शिकार के गर्दन पर वार करके पकड़ते हैं और तुरंत ही उसे मौत की नींद सुला देते हैं।
वही शेर के पंजे जहां उसे 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भागने में सफल बनाते हैं, वही कई बार उन पंजों की नाखूनों से अपनी शिकार को धूल चटा देता है। शेर अपने आकार से 2 गुना बड़े आकार के जानवरों को भी अपना शिकार बना लेता है। इसीलिए अगर दोनों के शिकार करने के अंदाज की तुलना करें तो दोनों ही अपने अपने फील्ड में उस्ताद है। हालांकि शेर के शिकार करने की रेंज काफी बड़ी है। वह अपनी शिकार पर पहली नजर रखता है और जरूरत पड़ने पर काफी फुर्ती से दूर तक उसका पीछा भी करता है। जबकि anaconda अपने भारी भरकम शरीर की वजह से ज्यादा स्पीड से भाग नहीं सकता है। anaconda ज्यादा से ज्यादा 10 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से रेंग सकता है। ऐसे में वह अपनी जगह पर रहकर शिकार के खुद चलकर आने का इंतजार करता है और एक बार अगर शिकार उसके चंगुल में आ गया तो फिर उस शिकार का बचकर जाना नामुमकिन होता है। अब अगर कभी lion और anaconda के आपस में फाइट होती है तो जाहिर है कि anaconda स्वभाव के अनुसार शेर को खुद के शरीर से जकड़कर मारने की कोशिश करेगा। इसके लिए उसे शेर के करीब जाना पड़ेगा और शेर के करीब जाते ही शेर अपने मजबूत पंजों और नुकीले दांतों से anaconda के चमड़ी को धस धस कर देगा। चलिए एक बार के लिए यह भी मान लेते हैं कि शेर सो रहा है और इसी बीच anaconda ने आकर उस पर अटैक करते हुए उसे अपने भारी भरकम शरीर से जकड़ लिया। तकलीफ की वजह से नींद से जगने के बाद अगर शेर अपने बचाव में anaconda के शरीर में एक बार भी अपना पंजा या नुकीला दांत धसा दिया तो फिर anaconda को अपनी पकड़ ढीली करनी पड़ जाएगी। यानी कि सोते हुए शेर पर भी हमला करने पर भी anaconda शेर का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। anaconda का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज यह है कि उसके पास खुद के लिए कोई डिफेंस नहीं है, जबकि शेर के दांत और पंजे शिकार पर अटैक करने के साथ ही खुद का बचाव करने में भी बहुत मददगार साबित होते हैं। anaconda एक ही शर्त पर शेर को मात दे सकता है। अगर anaconda पानी के भीतर शेर को पकड़ ले तो हो सकता है कि शेर को वह पानी के भीतर डुबो के उसका दम घोट कर मार दे, क्योंकि anaconda पानी के भीतर 15 मिनट तक बिना सांस लिए रह सकता है। लेकिन खुले मैदान में anaconda किसी भी कीमत पर शेर का सामना नहीं कर सकता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे हिसाब से anaconda और शेर की फाइट में जीत हमेशा शेर की ही होगी, क्योंकि शेर के पास नुकीले दांत और मजबूत पंजे है, कमाल की फुर्ती है और एग्रेसिव नेचर है। साथ ही शेर को दिमाग के मामले में भी anaconda के मुकाबले काफी बेहतर माना जाता है। ऐसे में किसी भी सूरत में इस जंग में शेर ही विनर होगा, यानी जीत जाएगा। आपको क्या लगता है इस जंग में कौन जीतेगा और क्यों जीतेगा? हमें कमेंट करके बताना बिल्कुल भी मत भूलना मेरे प्यारे दोस्तों।
और आप अगला वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं यह हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। हम अपना अगला वीडियो जो आप कहेंगे उसी टॉपिक पर बनाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, इस तरह के वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो हमारी आपसे एक गुजारिश रहेगी कि वीडियो को एक लाइक, एक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे वीडियो को लाइक करेंगे, ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो हमारा मोटिवेशन बढ़ेगा और हम आपके लिए ऐसी अच्छी और बेहद जानकारी भरी वीडियोस लाते रहेंगे।